एमे हम लोग बहुते आसान सा Mecanno बनाइन जा जेमे पाइप एज बनाए के या एलिमेंट बनाए के काम आई और तार ओकर जोड़ बनाए के काम में आई। एकरे खातिर अपने के तार लगी जेकरे ऊपर ढीला घूमे वाला कवच होके। ऐसने तार लेके आप लोग ओके पांच बार मोड़ लें। आप लोग देख सकेनी जा के तरह। ऐसन कइले के बाद ओके काट लें और एक छोर का तार दूसरे छोर के स्लीव के अंदर या कवर कवच के अंदर डाल लें। आप लोग देख सकेनी जा के तरह। ऐसन कइले के बाद आपन तीन मुहानी का फूल तैयार हो जाई। यही तरह आप लोग दो हिस्सा वाला, तीन हिस्सा वाला, चार हिस्सा वाला, पांच हिस्सा वाला जोड़ बना सकेनी जा। ऐसन भइले के बाद एगो जोड़ वाला मतलब दू गो मुंह वाला जोड़ पे दू गो स्ट्रॉ पाइप लगा लें। एकरे बाद आप लोग राइट एंगल, obtuse angle और acute angle बना के देख सकेनी जा। यही तरह करके अब आप लोग तीन पाइप और तीन गो जोड़े वाला तार से एगो अच्छा equilateral triangle बना सकेनी जा, मतलब समबाहु त्रिकोण। आप लोग देख सकेनी जा के तरह। ये त्रिकोण का तीनों कोण 60 डिग्री रहेला। यही तरह चार गो पाइप और चार गो जोड़े वाला तार से आप लोग एगो चौकोन भी बना सकेनी जा। आप लोग देख सकेनी जा के तरह। यही तरह अगर आप लोग इनमें एगो पाइप और एगो तार वाला जोड़ और जोड़ें तो आप लोग एगो पंचभुज भी बना सकेनी जा। आप लोग देख सकेनी जा के तरह। अब छह गो पाइप के साथ और चार गो तीन मुंह वाला जोड़ के साथ आप लोग बहुत अच्छा Tetrahedron भी बना सकेनी जा। आप लोग देख सकेनी जा के तरह। इनमें Tetra का मतलब चार हवे और hedrons का मतलब त्रिकोण हवे। इनमें हम लोग 3D आकार का एगो शेप बनावत हई जा जिनमें चार गो त्रिकोण सरफेस हवे। आप लोग देख सकेनी जा के तरह। और काहे कि त्रिकोण बहुते मजबूत स्ट्रक्चर होएला, ये अपन 3D Tetrahedron बहुते मजबूत ढांचा हवे या बहुते मजबूत स्ट्रक्चर हवे। आप लोग देख सकेनी जा Tetrahedron कैसन दिखेला। अब आप लोग स्ट्रॉ के जगह पे पारदर्शी रिफिल भी इस्तेमाल कर सकेनी जा एमे। ऐसन कइले से अपने के जोड़ एकदम अच्छा से दिखी। आप लोग देख सकेनी जा कि एमे हम लोग Prism बनैने ही जा जिनमें हम लोग नौ गो रिफिल और छह गो जॉइंट यूज इस्तेमाल कइले ही जा। आप लोग देख सकेनी जा कैसन दिखत हवे। यही तरह हम लोग पिरामिड या क्यूब बना सकेनी जा। आप लोग देख सकेनी जा के तरह और कैसन दिखेला। ई सब सामान आकार बनाइले के बाद आप लोग ऐसे घर और अलग अलग प्रकार का डिजाइन भी बना सकेनी जा। आप लोग ये देख सकेंगे कि इधर डोडेकाहेड्रन भी हम लोग बना ले जा ऐसे बहुत बड़ स्ट्रक्चर हवे ई।